Hi guys, welcome back to my YouTube channel. I hope आप लोग ठीक ठाक होंगे। सो, आज के वीडियो में हम जो है वो बात करेंगे cimea और dov पर कि cimea होता क्या है और dov होता क्या है, और इसके अलावा कि आप cimea के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं, dov के लिए आप कैसे अप्लाई करते हो और ये आपको कब चाहिए होता है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि ये cimea या फिर dov होता क्या है। तो देखें, आपकी जो क्वालिफ़िकेशन होती है ना, एजुकेशनल क्वालिफ़िकेशन, चाहे आपने ट्वेल्थ पास किया हो, चाहे आपने बैचलर्स किया हो या चाहे आपने मास्टर्स किया हो, तो इटालियन एजुकेशन सिस्टम में ये होता है कि आपकी जो भी एजुकेशन है तो उसका ना एक इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट आपको चाहिए होता है, तो वो उसे आप cimea कह सकते हो। जस्ट मैं आपको समझाने के लिए आसान करके ऐसा बता रहा हूँ। तो जैसे कि मैंने किया बैचलर्स, अब मुझे इटालियन इंस्टीट्यूशन के हिसाब से, मतलब इटालियन जो रूल है उसके हिसाब से, तो मुझे अपनी जो क्वालिफ़िकेशन है उसका प्रूफ देना है, तो मैं cimea बनवाऊंगा या फिर declaration of value बनवाऊंगा। cimea में ये होता है कि आपके जितने भी एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप उनके एक ऑनलाइन पोर्टल होता है, वहाँ पर डिटेल्स अपनी फिल करते हो और डॉक्यूमेंट्स अपलोड करते हो, तो आपका जो cimea है वहाँ से होता है। और फिर dov होता क्या है कि dov में आपने कुछ यूँ करना होता है कि जब आप वीज़ा फ़ाइल प्रिपेयर कर रहे होते हो तो साथ ही साथ आप अपने dov के डॉक्यूमेंट्स भी प्रिपेयर कर रहे होते हो। तो जैसे ही आपकी वीज़ा फ़ाइल प्रिपरेशन हो जाती है तो साथ में आपके dov के डॉक्यूमेंट्स भी रेडी हो जाते हैं। तो एम्बेसी से जब भी आपको अपॉइंटमेंट मिलती है, आप सिंपली एम्बेसी जाते हो, जिस दिन आपकी अपॉइंटमेंट होती है वहाँ पर आप अपने वीज़ा के डॉक्यूमेंट्स और dov के डॉक्यूमेंट्स दोनों साथ सबमिट करते हो। तो फिर मोस्टली ऐसा होता है कि आपको वीज़ा और dov साथ मिल जाता है, और कभी-कभी ऐसा होता है कि आपको dov वीज़ा मिल जाता है और dov आपको थोड़ी टाइम बाद मिलता है। सो अब हम बात करते हैं कि आपको cimea या dov कब चाहिए होता है। तो इस ये बात करने से पहले मैं कराची और इस्लामाबाद को थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट करता हूँ कि अगर आप कराची कौंसुलेट में अपनी फ़ाइल सबमिट कर रहे हो तो आप जो है वो dov नहीं करा सकते। ये अभी पिछले दो साल से जो है वो कराची कौंसुलेट वाले जो हैं वो dov accept नहीं कर रहे हैं, तो सिंपली आपने cimea apply करना पड़ेगा और अपनी वीज़ा फ़ाइल के साथ आपने cimea attach करना है। और जहाँ तक बात है इस्लामाबाद एम्बेसी की, तो उसके लिए आपने जो है वो dov अपना बनवाना पड़ेगा। अब dov बनवाने के लिए क्या करना पड़ता है कि आपके जितने भी एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स हैं वो डॉक्यूमेंट्स आपके सारे ट्रांसलेटेड होंगे और फिर वेरीफाइड अटेस्टेड मोफा से, उससे पहले HEC से, अपनी यूनिवर्सिटी से, मतलब सब जगह से अटेस्टेड वेरीफाइड होने के बाद आप उनकी ट्रांसलेशन भी कराओगे इटालियन लैंग्वेज में। सो ट्रांसलेशन के बाद अपने वीज़ा फाइल के साथ आप उसको अटैच करते हो। जब आपका वीज़ा लगता है तो जो वीज़ा लग के आपको कॉल करते हैं आके वीज़ा उठा लो, तब आपके साथ उसके साथ आपको आपका dov भी मिल जाता है। जहाँ तक बात है cimea की, तो cimea का ये होता है कि आपके जितने भी एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स हैं वो सारे वेरीफाइड होंगे, लेकिन आपको ट्रांसलेशन जो है वहाँ पर मैंडेटरी नहीं होती। अगर आप ट्रांसलेशन ना भी कराएं तो कोई बात नहीं, अगर आप करा लेते हो तो ठीक है। तो फिर वो आप सिंपली cimea की वेबसाइट पे जाते हो, माई डिप्लोम पर अकाउंट बनाते हो और अपनी सारी डिटेल्स पुट करते हो। वहाँ पर डिटेल्स पुट करने के बाद आप अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करते हो और वहाँ पर आपके पास एक ऑप्शन आता है कि आपको चाहिए क्या। तो अब cimea में दो तरी दो चीज़ें होती हैं, एक SOC होता है, एक SOV होता है। SOC होता है statement of comparability, SOV होता है स्टेटमेंट ऑफ वेरिफिकेशन। तो मोस्टली यूनिवर्सिटीज़ जो होती हैं वो जस्ट SOC demand करती हैं, स्टेटमेंट ऑफ कंपेरेबिलिटी, और कुछ यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं जिनको स्टेटमेंट ऑफ कंपेरेबिलिटी के साथ साथ वेरिफिकेशन भी चाहिए। तो आपकी वीज़ा फाइल के लिए ये cimea या dov मैंडेटरी है। तो कराची वाले हो तो आप cimea बनवा लो और इस्लामाबाद वाले हो तो आप dov बनवा लो। इसके बाद एक और बात बहुत लाजमी है, वो ये कि लास्ट ईयर कुछ जानने वाले इस्लामाबाद एम्बेसी से आए और उन उनके पास dov था। जब वो यूनिवर्सिटी ऑफ बलोनिया, मतलब बलोनिया यूनिवर्सिटी में जिसका एडमिशन हुआ है, तो वो अगर उनके पास dov है तो वो cimea फिर भी बनवाओ। उससे अच्छा एक ऑप्शन ये है कि आप dov के लिए इतनी ख्वारी मत करो, सिंपल आप cimea बनवाओ और वीज़ा फाइल सबमिट करने जाओ तो dov की जगह, dov के डॉक्यूमेंट्स की जगह आप cimea attach कर दो। क्योंकि जब last year students pre enrolment summary के बाद वो dov लेकर आए थे वीज़ा फाइल के साथ, वीज़ा के साथ dov जब लेकर आए तो उन्होंने dov accept नहीं किया। ये सिर्फ पाकिस्तान के लिए, और आपको पता है पाकिस्तानी पाकिस्तानियों के साथ ऐसा क्यों होता है। तो आप cimea बनवा लो, अगर आप यूनिवर्सिटी ऑफ बलोनिया में है और इस्लामाबाद में हो तो फिर cimea आपका मस्ट है। इसे डिपेंड नहीं करता कि आप इस्लामाबाद से हो, आपके पास dov है या नहीं है। cimea और dov में एक डिफरेंस ये भी है कि dov जो है आपका बहुत सस्ते में बन जाता है, मेरे ख्याल में हज़ार पंद्रह सौ पाकिस्तानी रुपीज़ में, जो कि बनते हैं चार या पाँच यूरोज़, तो उसमें आपका बन जाता है। जहाँ तक बात है cimea की, तो cimea में दो चीज़ें होती हैं, एक स्टेटमेंट ऑफ कंपेरेबिलिटी, एक स्टेटमेंट ऑफ वेरिफिकेशन। तो कंपेरेबिलिटी में आपके लग जाते हैं कोई 150 यूरो, और फिर आप वेरिफिकेशन भी बनवाते हो तो आपके उसमें लग जाते हैं 65 यूरोज़। मैं सजेस्ट करूँगा कि आप जो है, अगर आपकी यूनिवर्सिटी ऑफ बलोनिया है जैसे मैं बता चुका हूँ, तो आप कंपेरेबिलिटी वेरिफिकेशन दोनों कराओ। अगर आपकी और कोई यूनिवर्सिटी है तो जस्ट आप कंपेरेबिलिटी बनवाओ, वीज़ा फाइल के साथ अटैच करो और यहाँ पे आ जाओ। अगर आपकी यूनिवर्सिटी डिमांड करती है कि आप कंपेरेबिलिटी के साथ साथ वेरिफिकेशन भी लाओ, तो फिर यहाँ पर आके आप जो है ना 65 यूरोज़ पे करके आप SOV के लिए अप्लाई कर सकते हो। एक और चीज़ के last year just SOC के लिए आपने अपने डॉक्यूमेंट्स पाकिस्तान से जो है वो इटली भेजने पड़ते थे, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा कि चाहे आप SOV apply करो चाहे आप SOC apply करो, कंपेरेबिलिटी या वेरिफिकेशन, तो उसमें ये होता है कि आपने अपने attested documents sealed envelope, sealed envelope जो है वो पाकिस्तान से अपने इंस्टीट्यूशन से या हायर एजुकेशन कमीशन से एक सील्ड एनवेलप बनवाते हो। और सील्ड एनवेलप का ये मतलब होता है कि आपके डॉक्यूमेंट्स अटेस्टेड वेरीफाइड उस एनवेलप के अंदर हैं और एनवेलप जो है वो ऐसे सील हुआ हुआ है, मतलब जहाँ जहाँ से एनवेलप खुलता है वहाँ पर स्टैंप लगी होती है और वो एनवेलप जो है वो आपका सीधा जाता है cimea ऑफिस रोम, रोम में उनका ऑफिस है और वहाँ जाता है। वो जैसे ही आपके डॉक्यूमेंट रिसीव करते हैं तो आपका cimea बन के आपकी ईमेल एड्रेस पर या फिर आपका जो डिप्लोम है, डिप्लोम पोर्टल, cimea का पोर्टल, वहाँ आपको रिसीव हो जाते हैं। तो यहाँ पर एक और, अगर आप पैसा बचाना चाहते हैं और टाइमली आप अप्लाई करना चाहते हैं तो वीज़ा फाइल जब आप सबमिट करोगे उस वक्त अगर आप cimea apply करोगे तो आपको फ़ौरन से डॉक्यूमेंट्स रोम भिजवाने होंगे। तो उसके लिए फिर आप DHL या कोई दूसरा तरीका देखोगे जो थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो जाता है। अगर आप टाइमली अप्लाई करोगे, अभी तो cimea की जो वेबसाइट है उस पर शो हो रहा है कि अभी वो कोई एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, तो वो जैसे ही रीस्टार्ट करते हैं तो आप cimea apply करो, तो भले आप पाकिस्तान पोस्ट के थ्रू भेजो या इससे भी कोई सस्ता है तो आप उससे भेजो, तो 10 12 15 दिन लगेंगे लेकिन उसमें आपके पैसे बच जाएंगे।
आई होप कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर कोई चीज़ रह गई है मैं बता नहीं पाया या मैं मिस कर गया तो कमेंट सेक्शन खुला है, आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। उसके अलावा कोई आपने कोई ज़रूरी बात पूछनी है तो मेरा Instagram आपको पता है, डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया है, आप वहाँ मुझे पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त, वस्सलाम।